जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन भर्ती 2023 पोस्ट चेंज करने को लेकर। आप में से कुछ स्टूडेंट का सवाल आ रहा है कि पोस्ट चेंज करने का लिंक जो है कब एक्टिव किया जाएगा। आप सभी को पता है इसमें पोस्ट चेंज करने का जो लिंक है वह 25 सात 2023 को आपका बताया गया था कि 25 सात 2023 को इसका लिंक एक्टिव किया जाएगा। लेकिन दोस्तों आज आपका 26 सात 2023 हो चुका है और अभी तक आपका लिंक एक्टिव नहीं हुआ है। तो आखिर ये लिंक कब एक्टिव होगा? और इसके अलावा आप में से कुछ स्टूडेंट को डाउट ये भी है कि जो आपका ये लिंक एक्टिव होगा पोस्ट चेंज करने को लेकर, इसमें सभी कैंडिडेट यानी कि मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट जो है लिंक को जो है यानी कि पोस्ट चेंज कर सकते हैं या नहीं, या केवल फीमेल कैंडिडेट के लिए। तो इसके बारे में जो डाउट है वो आज की इस वीडियो में आपका क्लियर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि जो पोस्ट चेंज करने का लिंक एक्टिव होगा उसमें कौन-कौन से कैंडिडेट जो है अपना पोस्ट चेंज कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखेंगे सीआरपीएफ के ऑफिशियली साइट पे कोरिजेंडम आपका रिलीज हुआ था और इस कोरिजेंडम के अंतर्गत अगर आप सभी यहाँ पर देखेंगे तो इसमें जो आपका डाउट है वो आपका क्लियर हो जाएगा पोस्ट चेंज करने को लेकर। तो देखिए दोस्तों, ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिस और इस नोटिस के अंतर्गत यहाँ पर देखेंगे जो आपका ये फर्स्ट पैराग्राफ आप सभी देख सकते हैं, इसमें अगर आप सभी पढ़ेंगे तो इसमें यहाँ पे क्लियर मेंशन किया गया है ऑल द कैंडिडेट यानी कि ऑल द अप्लीकेंट. आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ऑल द अप्लीकेंट यानी कि जितने भी मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट जो है are allowed to give three option या preference of the trade of constable technical and tradesman. तो दोस्तों आप सभी को बता दें, यहाँ पे ये बताया गया है कि जितने भी कैंडिडेट है, चाहे वह मेल हो या फीमेल, सभी कैंडिडेट जो है अपना पोस्ट प्रीफरेंस जो है चेंज कर सकते हैं और तीन जो है यहाँ पे थ्री जो है पोस्ट प्रीफरेंस चेंज करने का आपको ऑप्शन मिलेगा। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए जब आपका ये लिंक एक्टिव होगा उस समय जो है आप अपने अकॉर्डिंग तीन आपको ऑप्शन दिया जाएगा, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड। तो इसमें आप सभी अपने अकॉर्डिंग जो है फर्स्ट में कौन सा आप रखना चाहते हैं ट्रेड उसे आप सभी देख सकते हैं। जैसे कि आप फर्स्ट में कुक रखना चाहते हैं तो फर्स्ट में जो है कुक ट्रेड आप फिल कर देंगे। अगर आप चाहते हैं कि सेकेंड में जो है बगलर ट्रेड हम रखें तो इसके अंतर्गत सेकेंड में आप फिल कर सकते हैं। थर्ड में अगर आप सभी चाहते हैं कि वाशरमैन या सफाई कर्मचारी जो भी आप चाहते हैं उसे आप रखना तो आप उसे रख सकते हैं। तो इस तरह से जो है आपको ऑप्शन दिया जाएगा जिसमें तीन जो है पोस्ट आप सभी चूज कर सकते हैं, यानी कि तीन पोस्ट जो है अपने अकॉर्डिंग फर्स्ट में, सेकेंड में और थर्ड में आप सभी रख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कुक ट्रेड के अंतर्गत आपके स्टेट में आपके कैटेगरी के अंतर्गत कैटेगरी के अंतर्गत जो है पचहत्तर कट ऑफ जाता है, तो इससे क्या होगा तीन पोस्ट रखने से। और मान लीजिए कि बगलर ट्रेड के अंतर्गत जो कट ऑफ है वह इससे कम जाता है, यानी कि पचहत्तर से कम जाता है और आप ही की कैटेगरी में है तो आपको जो है बगलर ट्रेड दे दिया जाएगा। तो दोस्तों इसलिए यहाँ पे तीन जो है पोस्ट आपको जो है प्रीफरेंस जो है ऑप्शन जो है चूज करने का मौका यहाँ पे दिया जा रहा है। तो टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन और इसके अलावा जो आपका मिनिस्ट्रियल का भर्ती था जो बाद में 148 पोस्ट पाया था, उसके अंतर्गत अगर आप फॉर्म अप्लाई किए हैं तो उसमें भी पोस्ट प्रीफरेंस आप चेंज कर सकते हैं। तो ये जो डाउट है वो आपका क्लियर हो गया। ऑल द कैंडिडेट जो है, ऑल द अप्लीकेंट जो है इसमें पोस्ट प्रीफरेंस चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसमें जो डेट आपका दिया गया था कि 25/7/2023 को जो है आप सभी का लिंक एक्टिव किया जाएगा, लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें अभी अगर आप सभी देखेंगे तो अभी तक जो है आपका इसका लिंक एक्टिव नहीं हुआ है। यानी कि जो इसके ऑफिशियली साइट है यहाँ पे अगर आप सभी आएंगे तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं अभी तक जो है इसका लिंक यहाँ पे एक्टिव नहीं किया गया है। तो जब भी लिंक एक्टिव होगा यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा जहाँ पे क्लिक करके आप सभी अपना पोस्ट प्रीफरेंस जो है दे सकते हैं। तो देखिए दोस्तों आज आपका 26/7/2023 है और अगर आज आपका रिलीज नहीं होता है, यानी कि आप सभी जो है रात तक वेट कीजिए, रात 10 बजे तक, और आज अगर इसका लिंक एक्टिव नहीं होता है तो आपको जो है एक नई नोटिस जो है सीआरपीएफ के तरफ से देखने को मिल जाएगा जिसमें आपका नई डेट के बारे में मेंशन रहेगा। लेकिन आज तक आपको वेट करना है और आप सभी को पता है कि ये टेक्निकल चीज़ें होती है तो हो सकता है कि इसके अंतर्गत अभी कोई प्रॉब्लम हो जिस कारण से जो है इसे एक्टिव नहीं किया गया है। तो बहुत जल्द आपका ये एक्टिव कर दिया जाएगा और अगर एक्टिव नहीं होता है तो नई डेट को लेकर एक नोटिस या कोरिजेंडम जो है आपको रिलीज कर दिया जाएगा। तो आई होप आप सभी समझ गए होंगे। तो जो भी डाउट था वो आपका क्लियर भी इस वीडियो में हो गया होगा। तो कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के चैनल पर जो है वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।